नमस्कार, प्रणाम, हर हर महादेव। मैं आप लोग का दोस्त वैद्य मनोज सिंह मौर्य आप लोगों के बीच एक आज अद्भुत पौधा लेकर के आऊँगा, जिसे चमत्कार ही समझें। आज तक बहुत से लोग उसको कचरा समझते आए हैं, लेकिन मैं आज उसका नाम, पत्ता, डंठल, उस पौधे का पंचांग मैं दिखाऊँगा आप लोगों के बीच, और कुछ उसका खासियत है वो भी बताऊंगा। तो जो भी भाई बंधु हमारे इस चैनल पर नए हैं, AYURVEDIC JUNGAL PARICHAIIKA में, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऑल नोटिफिकेशन को दबा दें, और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर भी ज़रूर करें, ताकि दूसरे लोग भी इससे परिचित हो सकें। चलिए मैं आप लोगों को लेकर के चलता हूँ।
तो चलिए दोस्तों मित्रों, आप लोग इस पौधे को देखते ही जान और पहचान गए होंगे, जिसे मकोय के नाम से जानते और पहचानते हैं। इसे संस्कृत में काकमाची तथा पंजाबी में मको कहते हैं। मकोय एक वर्षीय प्राकृतिक रूप से उगने वाली खरपतवार है। लगभग एक से डेढ़ फुट ऊंचाई के इस झाड़ीनुमा पौधे को संपूर्ण भारतवर्ष में सात हजार फुट तक की ऊंचाई में अधिकांशतः छाया वाले स्थानों पर स्वजात उगता देखा जा सकता है। मकोय के पत्ते दो से तीन इंच लंबे तथा एक से डेढ़ इंच चौड़े होते हैं। वर्षा ऋतु में उगने के उपरांत अगस्त सितंबर माह में इन पर तीन से आठ गुच्छों में सफ़ेद रंग के फूल आते हैं तथा तदनुसार हरे रंग के छोटे-छोटे फल गुच्छों में आते हैं, जो पकने पर जामुनी अथवा काले पीले अथवा नारंगी रंग के हो जाते हैं। ये फल बिल्कुल टमाटर जैसे साइज में टमाटर से बहुत छोटे होते हैं तथा बच्चे इन्हें खाते भी हैं। खाने में ये कुछ खट्टापन लिए मीठे होते हैं। इन पर फूल लगने की क्रिया अगस्त सितंबर माह के उपरांत निरंतर चलती रहती है। यद्यपि इसकी प्रजाति के अनुसार फल तो जामुनी अथवा नारंगी रंग के हो सकते हैं, परंतु इनमें तैयार होने वाले बीज छोटे, चिकने तथा पीले रंग के होते हैं। औषधीय उपयोग में मुख्यतः इसके फलों तथा पंचांग का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों मित्रों, यह जो मकोय है, कच्चा मकोय स्वाद में कड़वा, पक्का कुछेक मीठा तथा स्वभाव से शीतल और रूखा होता है। यह गर्मी और प्यास को रोकता है, सूजनों को पचाता है, वायु का शमन करता है तथा गर्मी की सूजनों में तो अत्यंत लाभदायक है। आंतों को शुद्ध करता है, यह पेशाब अधिकता से के साथ लाता है और दस्तावर भी है। तो दोस्तों मित्रों, जो भी भाई बंधु हमारे इस YouTube channel AYURVEDIC JUNGLE PARICHAIIKA व आयुर्वेदिक जड़ी बूटी पर इस वीडियो को सबसे पहले देख रहे हैं तो कृपया स्किप न करें और एक लाइक, एक कमेंट और शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें। तो चलिए मैं इसका औषधीय गुण मैं बता दूं। इसके फलों को टॉनिक के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। इनके उपयोग से पेट अच्छी तरह साफ होता है तथा ये भूख बढ़ाने में उपयोगी होता है। डाप्सी नामक बीमारी में इसके पत्ते तथा तना काफ़ी उपयोगी पाए गए हैं। इसके उपयोग से पेशाब की मात्रा बढ़ती है और जिसके लिए या तो यह सब्जी के रूप में अथवा इसके पंचांग का काढ़ा युक्त किया जा सकता है। बुखार में भी मकोय काफ़ी उपयोगी पाया गया है, जिसके लिए या तो इसका शरबत एक कूलिंग एजेंट के रूप में दिया जा सकता है अथवा अधिक मात्रा में पीन पसीना लाने हेतु भी इसके सूखे पत्तों के जीरो दशमलव पैंसठ से एक दशमलव पच्चीस डिग्री ग्राम काढ़े का डेसीग्राम काढ़े का उपयोग किया जा सकता है। मस्तिष्क मस्तिष्कावरण शोथ तथा सन्निपात में मकोय के रस में सिरका मिलाकर उनमें भिगोई पट्टी सिर पर रखने से लाभ होता है। रिंगवार्म के उपचार में प्रभावी स्थानों पर कच्चे हरे फलों को पीसकर उनका पेस्ट बनाकर लगाना प्रभावी पाया गया है। इसकी, इसी प्रकार त्वचा के जल जाने अथवा फोड़े आदि का भी इसका पेस्ट लगाने के लाभकारी परिणाम देखा गया है। जोड़ों के दर्द के उपचार में भी मकोय के पत्तों का रस उपयोगी पाया गया है। मकोय के पत्तों का उपयोग मुंह के छालों के उपचार हेतु लिए मकोय के पत्तों को मुंह में रखकर चबाया जाता है। मकोय के पत्तों को घी में तलकर तथा उसके ऊपर काली मिर्च का पाउडर छिड़क कर उपयोग करने से ताकत में, काम शक्ति में वृद्धि होती है। इसके फलों का उपयोग केक तथा पेस्ट्रीज में ड्राई फ्रूट के रूप में किया जाता है तथा इनसे जैम भी बनाया जाता है। मकोय का क्वाथ बनाकर पिलाने से ज्वर छूटता है। मकोय के क्वाथ के मकोय के क्वाथ के पीपल का चूर्ण भुरभुरा पिलाने से मंदाग्नि मिटती है। पागल कुत्ते के विष में मकोय का क्वाथ पिलाने से उसी क्वाथ से उस घाव को धोने से घाव भर जाता है और विष उतर जाता है। इसके पौधों का पंद्रह से बीस तोले का रस आग पर गर्म करके जब उसका रंग हरे से गुलाबी हो जाए, तब उसको पिलाने से बहुत दिनों की पुरानी यकृत वृद्धि मिट जाती है। इसको थोड़ी मात्रा में देने से शरीर पर पड़े हुए बहुत दिनों से लाल चिट्टे मिट जाते हैं। मकोई का क्वाथ पिलाने से दबी हुई चेचक बाहर निकल आती है। मकोई की जड़ के क्वाथ में थोड़ा गुड़ मिलाकर पिलाने से नींद आती है। इसके पत्ते, फल और डालियों का सत्व निकालकर उस सत्व को दो से आठ मासे तक की मात्रा में दिन में एक या दो बार देने से जलोदर और सब प्रकार के हृदय रोग मिटता है। मकोई के पत्तों को चबाने से जीभ और मुंह के छाले मिटते हैं। मकोई के रस में मिश्री मिलाकर पिलाने से मूत्रकृच्छ की दुर्गंध युक्त स्राव मिटता है। मकोई के क्वाथ में हल्दी का चूर्ण डालकर पिलाने से कमला रोग मिटता है। मकोई के पत्तों के रस में घी या तेल मिलाकर दांत की की जगह पर मलने से दांत बिना किसी कष्ट के बाहर निकल आते हैं। मकोई के रस में सुहागा मिलाकर पिलाने से बमन बंद हो जाता है। तो दोस्तों मित्रों, मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को यह जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो चलिए फिर मैं कल मिलता हूं एक नई और एक रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।